हिंदी पंचांग के अनुसार हर वर्ष फाल्गुन माह में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को महाशिवरात्रि मनाई जाती है। इस वर्ष 18 फरवरी को महाशिवरात्रि है। सनातन शास्त्रों में निहित है कि महाशिवरात्रि को देवों के देव महादेव और माता पार्वती का विवाह हुआ है। आथ इस दिन का विशेष महत्व है। इस मौके पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु शिव मंदिर आकर बाबा के दर्शन करते हैं। धार्मिक मान्यता है कि महाशिवरात्रि पर महादेव और मां पार्वती की श्रद्धा पूर्वक पूजा करने से भक्त की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, साथ ही दुख संकट और कष्ट दूर हो जाते हैं। वहीं अविवाहितों की शादी के भी योग बनते हैं। इसके लिए अविवाहित जातक महाशिवरात्रि पर शिवजी की पूजा उपासना करते हैं। आइए महाशिवरात्रि का शुभ मुहूर्त और PujaVidhi जानते हैं। शास्त्रों में महाशिवरात्रि की पूजा निशिता काल में करने का विधान है। इसके लिए 18 फरवरी को महाशिवरात्रि मनाई जाएगी। साल 2023 में कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि 18 फरवरी को रात आठ बजकर दो मिनट से शुरू होकर अगले दिन 19 फरवरी को चार बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होगी। साधक रात्रि के समय में महादेव और माता पार्वती की भक्ति भाव से पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा दिन के समय में भी पूजा उपासना कर सकते हैं। वहीं व्रत उपवास भी 18 फरवरी को ही कर सकते हैं। PujaVidhi इस दिन ब्रह्मा मुहूर्त में उठकर शिव जी का स्मरण कर दिन की शुरुआत करें। इसके पश्चात नित्य कर्मों से निवृत्त होकर गंगाजल युक्त पानी से स्नान करें। अब आमचन कर अपने आप को शुद्ध करें। इसके बाद सफेद कपड़े धारण करें। अब सबसे पहले भगवान सूर्य को जल का अर्घ्य दें। तत्पश्चात भगवान शिव जी एवं माता पार्वती की पूजा फल फूल धूप दीप अक्षत भांग धतूरा दूध दही और पंचामृत से करें। पूजा के दौरान शिव चालीसा का पाठ और शिव मंत्र का जाप करें। अंत में आरती अर्चना कर भगवान शिव और माता पार्वती से कामना करें। दिन भर उपवास रखें। निशिता काल में पूजा आरती के पश्चात फलाहार करें। अगले दिन पूजा पाठ संपन्न कर व्रत खोलें। ऐसी ही और जानकारी के लिए हमारा चैनल Ratna Bhagya subscribe करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।